बहुत दिन के बाद TTAADC ने जॉब वेकिंसी के लिए डोटिस एडविटिस्मिन दिया है मैं सब को बोलना चाहता हूँ कि आप लोग अपलाई कीजिये और मुझे खबर भी मिला है कि I think 60 जॉब्स है 60, 62 जो भी है 58 उसके लिए over 6000 applicants है तो मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि आज कितना दुख का बात है कि MA past students, BA past students आमीन के लिए अपलाई कर रहे हैं, driver के लिए अपलाई कर रहे हैं, nurses के लिए अपलाई कर रहे हैं जो overqualified भी है क्योंकि तृप्रा में किसी के पास नौकरी नहीं है मैं दो चीज बहुत क्लेली बोलना चाहता हूँ, अगर आपने किसी से भी, कोई leader से भी, रुप्या देकर आपने, किसी ने आपसे रुप्या लिया है और कहा है कि मैं आपको नौकरी दिलवा दूँगा TTA DC में, तो आप immediately complain कीजे, किसी को एक रुप्या नहीं देना है दूसरा बात है, मैं ensure करूँगा कि कोई भी रिष्टेदार, any relative of EM और MDC को ये जॉब नहीं मिलेगा जो आज 6,000 लोगों ने apply किया है और सिर्फ 60 jobs है, 60 नौकरी है मैं चाहता हूँ कि जो सबसे गरीब है, जिसको नौकरी का सबसे ज़ादा ज़रूरी है जिसको नौकरी का ज़रूरी तो सबके पास है, लेकिन जिसके परिवार में बहुत कश्ट है, जिनको बहुत मुश्किल है उन्हीं को ये नौकरी मिलना चाहिए, एक proper screening process के थो और बाकी का जो जिनको नौकरी नहीं मिलेगा, सब पो तो नौकरी नहीं मिल सकता है मैं आपको बोलना चाहता हूँ, इसी के लिए मैं greater तीप्रे लैंड के लिफाइट कर रहा हूँ आज 95% जो नौकरी है, वो सर्फ अगरतला या बड़े शहर में धर्मनगर, कैला शहर, उदैपूर में हमारे तीप्रासा एरिया में नौकरी ही नहीं है, पूरा बजट सिर्फ शहर को नौकरी दिलवाता है इसी के लिए हमको greater तीप्रे लैंड चाहिए, इसी के लिए हमको constitutional solution चाहिए जो भी हो, आप दिल मत छोटा करना, और मैं सब को फिर से clearly बोलना चाहता हूँ आप कोई भी leader को, अगर पैसा collection कर रहा है कि मैं आपको नौकरी दिलवाऊंगा तो आप एकदम नहीं देना है, ये नौकरी आपके merit में आपको मिलेगा और आप please ensure कीजिए कि कोई अपना पैसा किसी को नहीं देता, ये नहीं चलेगा मेरे government में, हमारे मौथा के government में ऐसा नहीं होगा और कोई भी EM, MDC का रिष्टदार को ये नौकरी नहीं मिलेगा अगर आपको कहीं में कुछ गलत लग रहा है, आप contact कीजिए मुझसे ये हमारे तिप्रा मौथा के senior member से क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारा ये जो TTA, ADC है एक transparent ली काम करें और मैं चाहता हूँ कि आज अगर MA का student driver का नौकरी ढून रहा है या आमीन का नौकरी ढून रहा है तो हमारे system में कुछ problem है, बहुत बड़ा problem है और ये system को अगर हमको ठीक करना है तो हमको constitutionally greater tipper land चाहिए अगर हम लोग को greater tipper land मिलता है तो ये 60-60 job नौकरी नहीं होगा कम से कम 10-15,000 नौकरी मिलेगा इसी के लिए हम fight कर रहे हैं और इसी के लिए मैं आपका cooperation चाहता हूँ बैलाइनो हम भाए, धन्यवाद, थैंक्यू